नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको शारदीय नवरात्रि के दूसरे दिन माँ Brahmacharini mata की कथा सुनाने जा रही हूँ। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में maa Brahmacharini mata की जय अवश्य लिखें। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। नवरात्रि के दूसरे दिन Maa Durga की Brahmacharini स्वरूप की पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार Brahmacharini mata को Brahma का स्वरूप माना जाता है। धर्म के अनुसार Brahmacharini mata अपने भक्तों को मनवांछित फल देती है। इनकी उपासना करने से व्यक्ति में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम रखने की प्रवृत्ति आती है। माँ का यह स्वरूप अत्यंत भव्य और सुंदर है। इस रूप में माता ने दाएँ हाथ में जप की माला और बाएँ हाथ में कमंडल धारण किया है। जाने आदि शक्ति के Brahmacharini स्वरूप की कहानी। मान्यताओं के अनुसार Brahmacharini mata पूर्व जन्म में राजा हिमालय के घर पुत्री के रूप में जन्म ली थी। बड़े होने के बाद माता ने नारद जी के उपदेश से भगवान शिव शंकर को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए कठिन तपस्या की। इसी तपस्या के कारण ही उनका नाम Brahmacharini पड़ा। उन्होंने एक हजार वर्ष तक फल फूल खाकर समय बिताया और सौ वर्षों तक केवल जमीन पर रखकर तपस्या की। माता ने शिव शंकर को प्राप्त करने के लिए कठिन उपवास रखे। वह खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कष्ट झेले। तीन हजार वर्षों तक माता ने टूटे हुए बिल्वपत्र खाकर भोलेनाथ की आराधना करती रही। बाद में माता ने सूखे बिल्वपत्र खाना भी छोड़ दिया। इस कारण से उनका नाम अर्पणा भी है। माता ने कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर कठिन तपस्या की। कठिन तपस्या करने के कारण देवी माता का शरीर एकदम सूख गया। तब देवता, ऋषिगण और मुनि ने Brahmacharini mata की तपस्या की सराहना करते हुए कहा, हे माता, ऐसी घोर तपस्या संसार में कोई नहीं कर सकता। ऐसी तपस्या सिर्फ आप ही कर सकती हैं। आपकी इस तपस्या से आपको भोलेनाथ जरूर पति के रूप में प्राप्त होंगे। तब यह सुनकर ब्रह्मचारी ने तपस्या करना छोड़ दिया और अपने पिता के घर चली गई। वहां जाने के कुछ ही दिन बाद माता को शिव शंकर पति के रूप में प्राप्त हो गए। नवरात्रि के दूसरे दिन maa Brahmacharini की पूजा की जाती है। इस दिन पूजा की विधि इस प्रकार है। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ कपड़े पहनें। पूजा स्थल को गंगा जल से शुद्ध करें। मंदिर में दीपक जलाएँ। Maa Durga का गंगा जल से अभिषेक करें। माँ को अक्षत, सिंदूर और लाल फूल अर्पित करें। माँ को पंचामृत, खीर, बर्फी, चीनी या दूध से बनी चीजों का भोग लगाएँ। माँ को पान, सुपारी और लौंग अर्पित करें। maa Brahmacharini के बीज मंत्र ह्रीं श्री अंबिकाय नमः का एक सौ आठ बार जाप करें। माँ की आरती करें। दुर्गा चालीसा और दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। कलश देवता और नवग्रह की पूजा करें। पूजा के बाद माता के जयकारे लगाएँ। शाम के समय भी माता की आरती करें। maa Brahmacharini को गुड़हल और कमल का फूल बहुत पसंद है। माँ को पीले या सफेद रंग के वस्त्र पहनाकर पूजा करें।
नवरात्रि के दूसरे दिन माँ Brahmacharini की पूजा की जाती है, जिसका महत्व इस प्रकार है। माँ Brahmacharini की पूजा करने से जीवन में सफलता मिलती है और रुकावटें दूर होती हैं। माँ Brahmacharini की पूजा करने से तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम की वृद्धि होती है। maa Brahmacharini की पूजा करने से जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होता। maa Brahmacharini की पूजा करने से ज्ञान की वृद्धि होती है और सभी समस्याओं से मुक्ति मिलती है। maa Brahmacharini की पूजा करने से कुंडली में मंगल ग्रह से जुड़े सारे दोषों से मुक्ति मिल जाती है। maa Brahmacharini की पूजा करने से लंबी आयु, आत्मविश्वास, सौभाग्य, आरोग्य और अभय की प्राप्ति होती है। maa Brahmacharini को सफेद रंग बहुत प्रिय है। maa Brahmacharini को पीले रंग के वस्त्र, पीले रंग के फूल, फल आदि अवश्य अर्पित करना चाहिए। यदि आप नवरात्रि का उपवास रख रहे हैं तो ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करें। इन नौ दिनों में झूठ नहीं बोलना चाहिए और क्रोध नहीं करना चाहिए। इन नौ दिनों में किसी भी प्रकार से किसी महिला या कन्या का अपमान न करें। इन नौ दिनों में यदि आप उपवास नहीं भी कर रहे हैं तो भी आपको गुटखा, पान, मद्यपान, मांस भक्षण और मसालेदार भोजन नहीं करना चाहिए। व्रत में बार बार जल पीने से भी बचना चाहिए। अधिकतर लोग दो समय खूब फरियाली खाकर उपवास करते हैं। ऐसा करने से व्रत का फल नहीं मिलता है। उपवास को उपवास के तरीके से ही करना चाहिए। नवरात्रि के दौरान रसोपवास, फलोपवास, दुग्धोपवास, लघु उपवास, अधोपवास और पूर्णोपवास किया जाता है। जिसकी जैसी क्षमता होती है वह वैसा उपवास करता है। व्रत में यात्रा, सहवास, वार्ता, भोजन, गाली बकना आदि त्याग कर नियम पूर्वक व्रत रखना चाहिए तो ही उसका फल मिलता है। परंतु कई लोग ऐसा नहीं करते हैं। अशौच अवस्था में व्रत नहीं करना चाहिए। जिसकी शारीरिक स्थिति ठीक न हो, व्रत करने से उत्तेजना बढ़े और व्रत रखने पर व्रत भंग होने की संभावना हो, उसे व्रत नहीं करना चाहिए। रजस्वला स्त्री को भी व्रत नहीं रखना चाहिए। यदि कहीं पर जरूरी यात्रा करनी हो तब भी व्रत रखना जरूरी नहीं है। युद्ध के जैसी स्थिति में भी व्रत त्याज्य है। माताजी का व्रत रखकर शास्त्र सम्मत विधिवत पूजा अर्चना करना चाहिए। व्रत को बीच में ही तोड़ना नहीं चाहिए। यदि कोई गंभीर बात हो तो ही माता से क्षमा मांगकर ही व्रत तोड़ा जा सकता है। बोलो Brahmacharini mata की जय। दोस्तों, इस चैनल पर आपको सभी नवरात्रि की व्रत कथाएं उपलब्ध होगी, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।